हाय डियर स्टूडेंट्स, मैं पवन तिवारी Chandra Institute के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करते हैं। तो यहाँ पर यूपीटेट के लिए top hundred most selected questions यहाँ पर रखे जा रहे हैं, जिसका आज हम भाग तीसरा लेकर आपके लिए लाए हैं, जिसमें आपको बताया गया कि यह पूरा सौ प्रश्न आपके परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है, क्योंकि इसमें आपके यूपीटेट परीक्षाओं में विगत विगत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों के प्रकार और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में जो प्रश्न ज़्यादातर रिपीट होते रहे हैं उसको ध्यान में रखकर ये मोस्ट हंड्रेड सेलेक्टेड क्वेश्चन जो है आपके पास रखे जा रहे हैं। तो यूपीटेट में अभी तक पिछली परीक्षाओं को दृष्टिगत रखते हुए कि कहाँ से प्रश्न ज़्यादा बना रहा है, किस टाइप से, किस पर्टिकुलर पार्ट से, उसको ध्यान में रखिए पूरा हम टॉपिक कवर कराने जा रहे हैं। तो यहाँ पर इसके पहले भाग दो तक में आपने प्रश्न संख्या इकतीस तक का पूरा कैलकुलेशन देखा था। तो चलिए बत्तीसवां प्रश्न आपके सामने है। इसमें लिखा है कि यदि five four three two star and seven ये जो है नौ से विभाज्य है तो स्टार का मान क्या होगा। तो विभाज्यता की सारी कंडीशन आपको बताई गई थी पूरे डिटेल में, और ये बताया गया था कि आपके परीक्षा के लिए जो महत्वपूर्ण है विभाज्यता के कंडीशन में उसमें है तीन, छः, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, सैंतीस और एक हजार एक, और जिसकी पूरी डिटेल में आ, मैंने कंडीशन की चर्चा इसके प्रीवियस वीडियो में किया था। वो आ, आपके नंबर सिस्टम पार्ट में पब्लिकली है भी, चाहे तो उसे विभाज्यता वाले क्रम में नंबर सिस्टम के क्रम में देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर देखें कि ये संख्या नौ से विभाज्य है तो स्टार का मान क्या होगा। आपको बतलाया गया था कि यदि दी गई संख्या के समस्त अंकों का योग नौ से विभक्त हो तो पूरी संख्या नौ से विभाजित होती है। मतलब if the sum total of all digit in given number be divided by nine then whole number be divided by nine. यदि दी गई संख्या के सभी अंकों को जोड़ने पर यदि नौ से कट रहा हो तो पूरी की पूरी संख्या नौ से विभक्त होती है। तो यहाँ पर चलिए कैलकुलेशन पर हम फोकस करें। चलिए आप जानते हैं यहाँ पे जो प्रश्न दिया गया है इसमें जो नंबर डेटा है five four three two star and seven.
अब इसके सभी अंकों को आप जोड़ लीजिए और जोड़ने पर यदि नौ से विभक्त हो तो पूरी संख्या नौ से विभाजित होगी। कंडीशन क्या बन रहा है देखिएगा, पांच और चार यदि जोड़े तो नौ, नौ तीन बारह, बारह दो चौदह और चौदह और सात, चौदह और सात इक्कीस। इक्कीस क्या नौ से विभक्त है? नहीं, इक्कीस नौ से विभाजित नहीं है। तो अब बताइए हम इक्कीस में कितना और ऐड कर दें कि जोड़ने पर नौ से विभाजित हो जाए। तो इक्कीस में यदि छह और जोड़ दें तो सत्ताईस हो जाएगा, तो नौ से ये कट जाएगा। तो यहां पर जो कमी मालूम पड़ रही है पांच चार नौ तीन बारह दो चौदह सात इक्कीस, कमी किसकी मालूम पड़ रही है? छह की। तो इक्कीस और छह सत्ताईस। अब ये पूरा का पूरे अंकों का योग नौ से विभाजित है, अतः पूरी संख्या नौ से विभक्त होगी। हमारा ऑप्शन होगा सी। तो आपने इसे समझा। चलिए अगले कैलकुलेशन पर आ जाए, प्रश्न संख्या तैंतीस के लिए, जिसमें दिया है कि दो संख्याओं का अनुपात। देखिए दो संख्याएं हैं फर्स्ट एंड सेकंड, जिसका रेशियो है थ्री is to four, यही है ना। तो अच्छा, आप जानते हैं कि अनुपात में संख्याओं के मस से गुणा करने पर संख्याएं प्राप्त होती है। ये दो संख्याओं का संबंध मात्र है, जिसमें ये पता चल पा रहा है अभी कि पहली संख्या यदि तीन होगी तो दूसरी संख्या चार होगी, लेकिन एग्जैक्ट संख्या क्या है अभी तो ये ज्ञात है नहीं। तो इस अनुपात में संख्याओं के आप मस से गुणा करिए, संख्या मिल जाएंगी। तो मस तो पता है ही नहीं, हमने मान लिया उन संख्याओं का मस x है। तो यहां पर देखिए दोनों संख्या मिल गई, इसलिए जो पहली संख्या होगी वो कितनी हो जाएगी, ये x जो है उन संख्याओं का पर्टिकुलर मस है, तो तीन का गुणा x में, और दूसरी संख्या जो होगी वो कितनी होगी, चार एक्स। ये दोनों संख्याएं मिल गई। अच्छा, दोनों संख्याएं ज्ञात है, लस भी ज्ञात है, दूसरी संख्या बताना है। तो आप जानते हैं लस गुणा मस बराबर पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या। ये जो आपको कॉन्सेप्ट पता है, फार्मूला पता है, लस गुणा मस बराबर पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या, वहां से देखिए लस कितना है एक सौ अस्सी गुणा मस कितना है, मस हमने माना है x बराबर पहली संख्या कितना तीन एक्स और गुणा दूसरी संख्या कितना चार एक्स। तो चलिए x x तो कैंसिल हो गया, x और x यहां से कैंसिल हो गया, क्योंकि x इधर गुणा हो रहा है, इधर आएगा तो भाग होगा, तो x cancel हो जाएगा। तो तीन का गुणा चार में कितना, तीन चौके बारह, बारह इधर x के साथ गुणा हो रहा है, दूसरी साइड जाएगा तो भाग हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक सौ अस्सी बटे बारह, ये बराबर x। ये तीन चौके बारह हमने इधर पक्षांतर कर लिया, तो बारह का बारह, छह बारह पंचे साठ, तो x बराबर पंद्रह आ गया।
तो यक्स क्या है, उन संख्याओं का मस था, लेकिन हमसे ये नहीं पूछा कि मस बताइए, हमसे पूछा है कि दूसरी संख्या बताइए। तो दूसरी संख्या चार एक्स है, तो यक्स का मान पंद्रह रखे तो पंद्रह चौका साठ, ये हमारा रिजल्ट हुआ। तो ये ऑप्शन सी में है, है ना। तो आसान सीरीज था, आपने समझा कि दो संख्याओं का अनुपात इतना है, मस से हमने गुणा किया तो पहली संख्या तीन एक्स हो गई, दूसरी संख्या चार एक्स हो गई। ल स प्रश्न में दिया ही है, हम जानते हैं ल स गुणा म स, म स एक्स है बराबर पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या। अब एक्स एक्स कैंसिल हो गया, तीन चौके बारह इधर भाग हो गया, एक्स का मान पंद्रह है जो कि म स था। पहली संख्या तीन एक्स मतलब कितना, पंद्रह दिया पैंतालीस, तो दूसरी संख्या पंद्रह चौके साठ, जिसमें दूसरी बताना था। चलिए एक अगले सीरीज की ओर आ जाएं। प्रश्न बड़े ध्यान से समझिएगा। इसमें आपके कैलकुलेशन के लिए दिया गया है एक बटे नौ प्लस एक बटे छह प्लस एक बटे बारह प्लस एक बटे बीस प्लस एक बटे तीस और प्लस एक बटे बयालीस, एक बटे छप्पन और एक बटे बहत्तर। इसका मान हमें बताना है। मैंने आपको बताया था भिन्नात्मक योग के अंतर्गत नंबर सिस्टम के पार्ट में, जिसमें संख्याओं के योग की बात की जा रही थी, तो चौथे सेक्शन में मैंने इसकी चर्चा की थी और चौथे सेक्शन में भी तीन प्रकार थे, तो उसमें मैंने इसे बतलाया था। वैसे आपके जानकारी के लिए एक बार फिर से बताना चाहेंगे कि ऐसे में तो योग जब निकालना हो तो ऐसा तो करेंगे ही नहीं कि नौ छः बारह है ना, बीस तीस बयालीस छप्पन बहत्तर और नब्बे का हम ल से निकालें और ल से निकाल के तब हल करें। बताइए अब ल से इतने पूरे का निकालना हो तो समय जाएगा, उसके बाद कैलकुलेशन की प्रक्रिया लंबी हो जाएगी। हमने आपसे ये कहा था कि जब ऐसे प्रश्न आए जिसमें पदों की संख्या ज़्यादा हो, इस तरीके का स्ट्रक्चर हो, तो आप हर का ऐसा गुणनखंड करिए, हर में जो भी डेटा है उसका ऐसा गुणनखंड करिए कि गुणा करने पर हर बन जाए और डिफरेंस करने पर, फर्क करने पर अंश आ जाए। जैसे बात समझिएगा, मैं एक पद यहाँ पे समझा रहा हूं। हर का ऐसा गुणनखंड करिए, हर में नौ है, नौ का ऐसा गुणनखंड करिए कि गुणा करने पर नौ आ जाए और अंतर करने पर अंश आ जाए। तो यहाँ तो संभव नहीं है, क्योंकि तीन का गुणा तीन में नौ होगा और तीन तीन का अंतर एक नहीं आएगा, हमें अंश लाना है, तो तीन गुणा तीन तो नौ हो जाएगा, लेकिन अंतर उसका जीरो हो जाएगा, जीरो नहीं हमें एक लाना है। तो उस स्थिति में हम करेंगे क्या, ध्यान समझिए। तो इसका तो खंड संभव नहीं है, तो इसे जैसे का वैसा लिख दीजिए। चलिए यहां पे जिसकी मैं चर्चा कर रहा हूं अगले पद पर थोड़ा सा फोकस करिए। अगला पद है एक बटे छह। अब छह का ऐसा खंड करना है आपको, इस छह का ऐसा गुणनखंड करिए कि गुणा करने पर छह आ जाए और अंतर करने पर अंश एक आ जाए। तो आप क्या करिएगा, सॉरी यहाँ पे चलिए देखें, ध्यान से समझिएगा इस सेक्शन को। तो हर का गुणनखंड करना है, छह का गुणनखंड करिए कि गुणा करने पर छह आ जाए, अंतर अंश के बराबर हो। तो आप आसानी से समझ गए दो गुणा तीन, यदि दो का गुणा तीन में करें छह हो जाएगा, दो और तीन का अंतर इस अंश एक के बराबर रहेगा। जब ऐसा गुणनखंड हो जाए तो आप इसे एक बटे पहले छोटा वाला सीरीज दो हटा लीजिए, फिर माइनस एक बटे तीन कर दीजिए। फिर से समझिए, हर का छह का ऐसा गुणनखंड करना है कि गुणा करने पर छह आ जाए, दो तीन छह और दो और तीन का अंतर अंश एक के बराबर है। जब ऐसा खंड हो जाए तब आपको पहले एक बटे दो जो छोटा सीरीज है उसे करना, फिर माइनस एक बटे तीन, चूंकि अंश बराबर होने की स्थिति में जिसका हर छोटा होता है भिन्न बड़ी होती है। तो आप कह सकते हैं कि आधा एक बटे दो मतलब आधा एक बटे तीन से बड़ा। अब आप इसे जब कैलकुलेट करेंगे तो इसके बराबर ही आएगा, एक बटे दो माइनस एक बटे तीन को लस लेके हल करेंगे तो इसके बराबर ही होगा। तो चलिए देखिए, एक बटे छह को आप क्या लिख सकते हैं, एक बटे दो माइनस एक बटे तीन लिख सकते हैं कि नहीं। आप इसे हल करेंगे तो इतना ही आएगा। अब बारह का गुणनखंड करिए, बारह का ऐसा गुणनखंड करना है कि गुणा करने पर बारह आ जाए, अंतर करने पर अंश एक आ जाए। तो तीन चौके बारह और तीन और चार का अंतर अंश एक के बराबर है। तो ऐसी स्थिति में पहले छोटा वाला क्रम हटाइए, जैसे एक बटे तीन गुणा चार करेंगे, तीन चौके बारह, तीन चार का अंतर एक, तो पहले एक बटे तीन छोटा वाला सीरीज, फिर माइनस एक बटे चार, जब आप इसे हल करेंगे तो इसके बराबर आ जाएगा। एक बटे बीस को क्या लिखेंगे, चार पंचे बीस और चार और पांच का अंतर एक है, तो पहले छोटा वाला क्रम हल करना, एक बटे चार माइनस एक बटे पांच, एक बटे तीस है तो तीस का खंड करिए, पांच छक्के तीस और पांच और छह का अंतर कितना आएगा एक, तो एक बटे पांच माइनस एक बटे छह। इसी तरीके से प्रक्रिया को आगे बढ़ाइएगा। चलिए देखिए, अब बयालीस का खंड करना है, छह सते बयालीस और छह और सात का अंतर कितना आएगा, अंश एक के बराबर। तो पहले एक बटे छह माइनस एक बटे सात, छप्पन को सात अठे छप्पन, सात और आठ का अंतर एक, तो पहले एक बटे सात माइनस एक बटे, फिर बहत्तर को एक बटे आठ माइनस एक बटे नौ। अब देखिए आप कैलकुलेशन की गति देखें तो माइनस एक बटे नौ से प्लस एक बटे नौ कट गया, माइनस एक बटे तीन से प्लस एक बटे तीन विपरीत चिन्ह मिल रहे हैं, माइनस एक बटे चार प्लस एक बटे चार, माइनस एक बटे पांच प्लस एक बटे पांच, इस तरीके से माइनस एक बटे आठ और प्लस एक बटे आठ कैंसिल हो गए, बस हमारा उत्तर आ गया एक बटे दो। तो बहुत ही आसान सवाल है, बस पैटर्न आपको समझना है कि किस पैटर्न में जा रहा है, कैसे हल करना है। तो उत्तर एक बटे दो आएगा जो आपके पहले ही ऑप्शन में है, हमारा ऑप्शन ए सही होगा। तो चलिए अगले कैलकुलेशन की ओर चलते हैं।
तो चलिए यहाँ पर अगले कैलकुलेशन को यदि देखें तो इसमें लिखा हुआ है कि यदि a और b दो धनात्मक पूर्णांक है, a और b दोनों कैसे पॉजिटिव इंटीजर हैं और इस प्रकार हैं, दो धनात्मक पूर्णांक a और b इस प्रकार से है कि a पर घात b बराबर एक सौ पच्चीस है, तो हमें इसका मान बताना। पहले फॉर्मेट देखिएगा, a पर घात b बराबर है किसके, एक सौ पच्चीस के। तो यहां पर आपको ध्यान से समझना, आप यहां पर भी ऐसी कुछ प्रक्रिया करिए कि यहां से कंपेयर करा सके। तो एक सौ पच्चीस का जब खंड करिएगा, पांच गुणा पांच गुणा पांच, पांच पचे पच्चीस, पंजे एक सौ पच्चीस, तो आप इसे क्या लिख सकते हैं, a पर घात b बराबर पांच पर घात तीन लिख सकते हैं कि नहीं। अब दोनों पक्ष में देखिए आधार समान है, और जब दोनों पक्ष में सॉरी दोनों पक्ष से तुलना कर लीजिए, कंपेयर, आधार नहीं समान है, दोनों पक्षों से जब बोथ साइड से आप कंपेयर कराइएगा तो इसका आधार a है, इसका आधार पांच है, तो a बराबर पांच हो गया, और इसकी घात b है और इसकी घात तीन है, तो b बराबर कितना हो गया। ये दोनों पक्ष से मैंने कंपेयर करा लिया तो a और b के मान आ गए। बस अब हमें मान किसका बताना है, a minus B पर घात a plus b minus four. तो चलिए वैल्यू प्लेस करिए, a minus B, a का मान कितना है पांच माइनस b, b का मान कितना है तीन, और घात a plus b, a का मान पांच है प्लस b का मान तीन माइनस चार। अब यही कैलकुलेशन करना है आपको, पांच में से तीन गए दो, अब पांच तीन आठ, आठ में से चार घटाएंगे तो कितना आएगा चार, और दो पर घात चार का वैल्यू दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह। ये आपके कौन से ऑप्शन में है, पहले ही ऑप्शन में है। तो बहुत ही आसान सवाल था, पार्ट को एक बार फिर से देखिएगा। जब ऐसे स्ट्रक्चर आपको देखने को मिले तो आप पहले ऐसा करना कि सेम यही फॉर्मेट यहाँ पर जनरेट कर दीजिएगा और उसके बोथ साइड से दोनों पक्ष से तुलना कर लीजिएगा। तो हमने क्या किया, एक सौ पच्चीस को पांच का क्यूब किया, दोनों साइड से कंपेयर कराया, तो आधार ए है, आधार पांच है, तो ये बराबर पांच हो गया, घात बी है, इसकी घात तीन है, तो बी बराबर तीन हो गया, और यही वैल्यू उठा के हमने इस पर प्लेस कर लिया। तो चलिए आसान सवाल था। एक इस सीरीज में एक अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। छत्तीस नंबर का सवाल है जिसमें लिखा हुआ है कि नब्बे सेकंड, चलिए प्रश्न हम यहाँ पे लिख रहे हैं, नब्बे सेकंड एक घंटा चालीस मिनट का कितने प्रतिशत है।
तो जब प्रतिशत पार्ट की मैंने शुरुआत किया था तो अलग अलग कई हेडिंग से होकर मैंने पार्ट को पूरा कवर कराया था, जिसमें पहला हेडिंग मैंने किया था का और से से संबंधित प्रश्न। मतलब यदि सेंस में का बेस है तो हल करना, उस कंडीशन में जब आपसे पूछे कितने प्रतिशत है, ये प्रतिशत पूछा गया तो हमने आपसे ये कहा था कि ये प्रतिशत आसानी से आप निकाल सकते हैं। बस आपको करना क्या है, जिस अवयव के साथ, जिस एलिमेंट के साथ का जुड़ा हुआ होता है उसे हर में रखते हैं और बचे हुए एलिमेंट को अंश में रखकर उसमें सौ से गुणा करते हैं। फिर से ध्यान समझिएगा, जब आपसे पूछे कितने परसेंट है, का कितने परसेंट है, का सेंस लगा हो, तो आपको करना क्या है कि जिस एलिमेंट के साथ का जुड़ा होगा उसे नीचे रख देना और बचा एलिमेंट ऊपर अंश में रखकर सौ से गुणा करना। तो यहां पर का किसके साथ जुड़ा है, पूरे एक घंटा चालीस मिनट, केवल चालीस मिनट नहीं क्योंकि दो एलिमेंट होते ही हैं, एक एलिमेंट ये हो गया, दूसरा एलिमेंट ये, तो का किसके साथ जुड़ा है, एक घंटा चालीस मिनट के साथ। तो आप एक घंटा चालीस मिनट हर में रख दीजिए, जिस एलिमेंट के साथ का जुड़ा होता है उसे हर में रखते हैं और बचे एलिमेंट को ऊपर अंश में रखकर सौ से गुणा करते हैं। बचा हुआ एलिमेंट क्या है, नब्बे सेकंड गुणा सौ। तो अभी आपको करना क्या है, अंश सेकंड में है तो चाहे हर भी सेकंड में कर लीजिए। जब हर को सेकंड में करिएगा तो एक घंटा और चालीस मिनट है, एक घंटा में छत्तीस सौ सेकंड होता है। कितने सेकंड होते हैं, छत्तीस सौ। चूंकि एक घंटा बराबर साठ मिनट और एक मिनट बराबर साठ सेकंड, तो एक मिनट बराबर साठ सेकंड, तो साठ मिनट बराबर साठ गुणा साठ छत्तीस सौ सेकंड। एक मिनट बराबर साठ सेकंड तो चालीस मिनट बराबर साठ गुणा चालीस चौबीस सौ सेकंड, तो छत्तीस सौ और प्लस चौबीस सौ छह हजार सेकंड हो जाएंगे। तो चाहे सेकंड में बदल लीजिए या मिनट ज्यादा आसान है। कैसे, नब्बे सेकंड में कितने मिनट होंगे, डेढ़ मिनट। चूंकि साठ सेकंड बराबर एक मिनट तो नब्बे सेकंड बराबर एक दशमलव पांच मिनट गुणा सौ और बटे एक घंटा बराबर साठ मिनट और चालीस मिनट, ये साठ मिनट और चालीस मिनट कितने मिनट, सौ मिनट। तो मिनट से मिनट कैंसिल, सौ से सौ कैंसिल, उत्तर आ गया डेढ़ परसेंट। आप चाहे सेकंड में भी कर सकते हैं, जैसे मैंने बताया ये नब्बे सेकंड बटे छह हजार सेकंड गुणा सौ, तो सेकंड सेकंड कट जाएगा, बाकी कैलकुलेशन कर लीजिएगा, वही डेढ़ ही परसेंट आएगा। तो चलिए एक अगले पैटर्न पर चलते हैं, नेक्स्ट प्रश्न सैंतीसवें की ओर। तो यहां पर चले देखें, अगला सवाल दिया है कि एक ट्रैफिक की तीन बत्तियां हैं जो क्रमशः चौबीस सेकंड, छत्तीस सेकंड और चौवन सेकंड के अंतराल पर रंग बदलती है।
मतलब पहली बत्ती हर छत्तीसवें सॉरी चौबीसवें सेकंड के अंतराल पर टिप करती है और दूसरी बत्ती जो है हर छत्तीसवें सेकंड के अंतराल पर और तीसरी हर चौवनवें सेकंड के अंतराल पर टिप करती रहती है। ये तीनों बत्तियां दस बजकर पंद्रह मिनट पर एक साथ जली हैं। तो फिर से बताना है कि ये तीनों बत्तियां कितने बजे एक साथ रंग बदलेंगी। जैसे आप देखते हैं किसी फंक्शन पार्टी आदि में छोटे छोटे जो ट्यूब्स लगे होते हैं वो एक आगे पीछे चलते रहते हैं, लेकिन एक समय ऐसा आता है कि फिर से सभी एक साथ जलती हैं। और आपको बता दें कि एक साथ सबके जलने का जो समय होता है ये इनके समयांतरालों के लस के बराबर होता है। मतलब ये अभी दस बजकर पंद्रह मिनट पर एक साथ जली है, तो अब पूछा जाए फिर कितने बजे एक साथ जलेंगी, तो जो इनके समयों का अंतराल है, अल्टरनेट्स है, उसी के लस के बराबर जो समय होगा उसी के अंतराल पर ये सभी एक साथ जलती रहेंगी। तो पुनः तीनों बत्तियां पुनः तीनों बत्तियां एक साथ कब जलेंगी? एक साथ चौबीस, छत्तीस और चौवन सेकंड के लस। अब बताइए आप चौबीस, छत्तीस और चौवन का जब लस निकालिएगा एल सी एम, तो लस निकालना आपको पता है ये दो सौ सोलह सेकंड आएगा। लस वह न्यूनतम संख्या होती है जो दी गई प्रत्येक संख्या से विभाजित होती है। तो दो सौ सोलह ऐसी संख्या है जो चौबीस से भी विभक्त है, छत्तीस से भी और चौवन से भी। तो अब ये तीनों बत्तियां एक साथ जब जलेंगी तो वो समय होगा दो सौ सोलह सेकंड के अंतराल पर। तो पुनः तीनों बत्तियां एक साथ इसके लस बराबर दो सौ सोलह सेकंड बाद एक साथ जलेंगी। तो अब दो सौ सोलह सेकंड को आप क्या लिख सकते हैं बताइए? दो सौ सोलह सेकंड को आप क्या लिख सकते हैं? एक मिनट बराबर साठ सेकंड, तो दो सौ सोलह सेकंड में छह त्रिक अठारह, तीन मिनट पूरे पूरे हो गए एक सौ अस्सी सेकंड। अब बचा कितना? छत्तीस सेकंड, या तीन मिनट छत्तीस सेकंड बाद दो सौ सोलह सेकंड में तीन मिनट हो जाएंगे, एक सौ अस्सी सेकंड हो गया, बचा छत्तीस सेकंड। तो तीन मिनट छत्तीस सेकंड बाद, इसलिए वह समय जो होगा वो दस बजकर पंद्रह मिनट। इसके पहले कब एक साथ जली थी? इसके पहले दस बजकर पंद्रह मिनट पर एक साथ जली थी। तो अब जो जलेंगी वो ये घंटा है, ये मिनट है और ये सेकंड है। तो अब मिनट के नीचे तीन रख दीजिए और सेकंड के नीचे कितना रख दीजिए? छत्तीस रख दीजिए। अब दस बजकर अठारह मिनट छत्तीस सेकंड पर फिर से सभी एक साथ जलेंगी।
यही अंतराल होगा, मतलब हर तीन मिनट छत्तीस सेकंड बाद। मतलब इसके पहले दस बजकर पंद्रह मिनट पर एक सांझ चली थी, अब दस बजकर अठारह मिनट छत्तीस, और उसके बाद उसके बाद दस बजकर इक्कीस है ना बाईस मिनट और बारह सेकंड, यही अंतराल चलता रहेगा, मतलब हर तीन मिनट छत्तीस सेकंड बाद। तो आपने इस पार्ट को समझा, आसान सवाल है। जब समयों का अंतराल दिया हो तो ऐसे प्रश्नों का हमेशा लस निकाला करिए। जैसे कह दिया जाए एक वृत्ताकार मैदान है, तीन धावक ए बी सी ती, तीनों एक ही बिंदु से रनअप लेते हैं। पहला धावक हर मान लिया छत्तीस सेकंड, दूसरा हर चौवन सेकंड और तीसरा हर चौबीस सेकंड के अंतराल पर या अठारह सेकंड के अंतराल पर ये चक्र को पूरा करते हैं। तो पुनः तीनों धावक एक साथ कब एक ही बिंदु पर मिलेंगे, तो इनके समय अंतराल के लस के बराबर समय पर। तो जब समय अंतराल दिया रहे तो ऐसे प्रश्नों का हमेशा लस निकाला करिए। चलिए एक अगले प्रश्न की ओर आते हैं। इसमें लिखा है कि ए की जो आय है वो बी की आय से पच्चीस प्रतिशत ज्यादा है, तो बी की आय ए की आय से कितने परसेंट कम है। हमें लगता है कि जब ए की आय बी की आय से पच्चीस परसेंट अधिक है तो बी की आय भी ए की आय से पच्चीस परसेंट कम होगी। ऐसा नहीं है, ए की आय बी की आय से पच्चीस परसेंट ज्यादा है। जैसे बी की आय सौ रुपए है तो ए की आय जो है बी की आय से पच्चीस रुपए ज्यादा होगा, मतलब एक सौ पच्चीस होगा। तो अब बी की आय ए की आय से कितने परसेंट कम है, तो सौ के सापेक्ष नहीं बल्कि एक सौ पच्चीस के सापेक्ष कमी देखेंगे। तो हमने नोट करवाया था एक पॉइंट, यदि प्रश्न में प्रतिशत वृद्धि दिया गया हो, जैसे यहां पर देखिए प्रतिशत अधिक दिया है तो मतलब वृद्धि ही हुआ। तो यदि प्रश्न में प्रतिशत वृद्धि दिया हो और परसेंट में कमी पूछा जाए, प्रतिशत में वृद्धि दिया हो और प्रतिशत में कमी पूछा जाए, तो यह प्रतिशत कमी मैंने आपको बतलाया था कि hundred x upon hundred plus x के बराबर होता है। यहां पर ये जो x है ये होने वाला परसेंट इंक्रीजमेंट है, मतलब जितने परसेंट की वृद्धि। और इसका विपरीत यदि परसेंट कमी दिया है, परसेंट वृद्धि पूछा जाए, तो यह परसेंट वृद्धि hundred x upon hundred minus x के बराबर हो। प्रश्न चाहे जिस नेचर में हो, आप प्रतिशत वृद्धि दिया है परसेंट कमी निकाला जाए तो यही कंसेप्ट प्रयोग में लाइएगा। तो हंड्रेड इंटू एक्स का मान कितना है पच्चीस, और बटे हंड्रेड प्लस एक्स का मान कितना है पच्चीस, तो ये पच्चीस सौ बटे कितना हो गया एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस दूना ढाई सौ, कितने परसेंट आया बीस परसेंट। तो बी की आय ए की आय से कितने परसेंट कम है बीस परसेंट, जो कि हमारे ऑप्शन बी में दिया हुआ है। यहां भी ऑप्शन बी ही था। चलिए एक अगला सवाल देखते हैं।
प्रश्न संख्या उनतालीस दिया है कि दो पर घात यदि बत्तीस है और इसको पांच से भाग दें तो शेषफल क्या आएगा। रिमाइंडर थियरम शेषफल प्रमेय के अंतर्गत मैंने इस पार्ट को बताया था। तो उस सेक्शन का ये हिस्सा है, दो पर घात बत्तीस है और भाग हमें किससे देना है, पांच से। तो अच्छा, यदि दो में हम पांच से भाग दें तो पहली बार तो ये भाग जाएगा नहीं, मान लिया हम एक बार लिए भी जाए तो शेषफल माइनस तीन आ जाएगा। दो में यदि पांच से भाग करें तो पहले तो भाग जाएगा नहीं, मान लिया एक बार हम लिए भी जाएं तो दो में पांच से भाग देने पर शेष माइनस तीन आएगा। अब माइनस तीन का गुणा माइनस तीन में बत्तीस बार, प्रक्रिया लंबी होगी, ये तो इससे भी कठिन हो जाएगा। हमने आपसे यह कहा था कि ऐसी स्थिति में इस पर घात कम से कम इतना रखिए कि पांच के बेहद करीब रहे, या तो थोड़ा कम या तो थोड़ा ज्यादा। तो ऐसी स्थिति में आप यदि दो पर घात दो लगा दीजिए तो देखिए पांच के करीब हो जाएगा। लेकिन एक चीज ध्यान देना, जब दो पर घात दो लगा देंगे, यहाँ तो बत्तीस था तो यहाँ सोलह कर लीजिएगा बत्तीस में दो से भाग करके, क्योंकि आप जानते हैं घातों पर भी घात हो तो घातों का आपस में गुणा हो जाता है। हमें इसके समतुल्य वैल्यू ही यहाँ रखना है। तो दो पर घात दो मैंने सहूलियत के लिए किया ताकि पांच से भाग दे तो कुछ नजदीक पहुंच जाए, क्योंकि तीन यदि कर देंगे तो ज्यादा हो जाएगा, है ना। तो इस बात का ध्यान रखिए, ज्यादा का मतलब थोड़ा ज्यादा हो चलेगा, जैसे छह हो जाए तो चल चलता, लेकिन यहाँ पे प्रक्रिया दो पर तीन कर देते तो आठ हो जाता, जो कि पांच से काफी ज्यादा हो जाता। तो दो पर घात दो रखें तो चार ही रहेगा, पांच से भाग देना अब आसान रहेगा। तो जब दो पर दो करना तो बत्तीस में दो से भाग करना, सोलह यहाँ पे लगा देना, क्योंकि घातों पर भी घात हो तो घातों का गुणा हो जाता है, जो कि इसके समतुल्य वैल्यू है। तो अब ये कितना हो गया, चार पर घात सोलह, अब भाग किससे देना है, पांच से। अब बताइए चार में पांच से भाग करें तो शेष माइनस एक आएगा। यदि हम चार में पांच से भाग दें एक बार ले जाकर तो माइनस एक शेष आएगा। अब माइनस एक का गुणा माइनस एक में यदि हम सोलह बार गुणा करें, मतलब सम बार, माइनस एक का गुणा माइनस एक में सोलह बार गुणा करें और पांच से भाग करें तो कुल मिला के ये एक ही शेष आएगा, है ना। माइनस एक का गुणा माइनस एक में यदि हम इवन टाइम गुणा करें, सम बार गुणा करें तो शेषफल पॉजिटिव वन ही रहेगा। तो हमारा उत्तर हो जाएगा यहाँ पर बी। तो यहाँ पर आपने इस पार्ट को समझा। अच्छा, एक लास्ट सीरीज के लिए आपको ऑप्शन नहीं मिला है, तो इसके लिए ऑप्शन है सात बी माइनस तीन डी एक है ना। तो चलिए यहाँ पर आपने देखा। अच्छा एक चीज और, यदि मान लिया ऐसा कोई घात होता कि यहाँ पे विषम होता तो माइनस एक का गुणा माइनस एक में विषम बार गुणा करते तो माइनस एक आता, जो कि शेष नहीं हो सकता था क्योंकि शेष ऋणात्मक नहीं रखा जाता। और मैंने बताया था यदि शेषफल बाय the way ऋणात्मक आ जाए तो भाजक में से शेष को घटा दीजिएगा, निगेटिव वाले शेष को। तो मतलब हम तब क्या करते, पांच माइनस एक कर लेते, चार तब शेष आता। तो चलिए इस सेक्शन को हम आगे बढ़ाएं। एक चालीसवां सवाल आपके पास है, इसे पूरा करें। शेषफल प्रमेय आपके नंबर सिस्टम पार्ट में पब्लिक वीडियो में पड़ा है, समय मिले तो एक बार जरूर देख लीजिएगा। यहाँ पर एक सवाल जो आपके सामने है, तीन पर घात x plus आठ बराबर दिया है सत्ताईस पर घात दो एक्स प्लस एक। तो यहां पर x का मान आपसे पूछा गया है। तो अच्छा यहां पे समझिएगा, जब आप इसे हल करना तो मैंने आपको बताया था कि घातांक के जब प्रश्नों को सॉल्व करिएगा तो पहली प्रीफरेंस ये होनी चाहिए, पहली कोशिश ये होनी चाहिए कि आधार जितना हो सके कंसाइज रहे, उतना ही छोटा रहे जितना हो सके। तो ऐसी स्थिति में तीन आधार को तो और छोटा कर नहीं सकते क्योंकि तीन तो खुद ही अभाज्य संख्या है, इसका तो फैक्टर संभव है नहीं, तो इसे जैसे का वैसा ही रखना, तीन पर घात x plus आठ ही। लेकिन सत्ताईस आधार जो है इसका फैक्टर हो जाएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन के रूप में। तो सत्ताईस को लिख सकते हैं तीन का क्यूब। सत्ताईस को हम क्या लिख सकते हैं, सत्ताईस को लिख सकते हैं तीन का क्यूब। अच्छा इस पर एक घात पहले से है दो एक्स प्लस एक, और घातों पर घात हो तो इसका गुणा हो जाएगा। मतलब फिर से समझिए, सत्ताईस को हमने लिखा तीन का क्यूब क्योंकि तीन का क्यूब सत्ताईस हो जाएगा, और उस पर एक घात पहले से है दो एक्स प्लस एक तो गुणा हो जाएगा क्योंकि घात पर भी घात जाए तो घातों का गुणा कर लेते हैं। अब दोनों पक्षों में आधार समान है, और मैंने बताया था कि यदि a पर घात m बराबर a पर घात n हो जाए, मतलब दोनों पक्ष में बोथ साइड में आधार इक्वल हो, तो इस कंडीशन में घात की कंपेयर करके इसे बराबर दिखा लेते हैं, तो m बराबर n हम शो कर देते हैं। तो चलिए यहाँ पे भी आधार तीन है, यहाँ भी आधार तीन है, घातें अलग है, डिफर है, अतः घातों की कंपेयर कर लीजिए, तुलना कर लीजिए, तो x plus आठ बराबर कितना, ये गुणा भी कर लीजिए, तीन दूना छह एक्स प्लस तीन। बात समझ रहे हैं? तो अब ऐसा करिए, x को x के पास करिए, नंबर डेटा को नंबर डेटा के पास, तो आठ है ये तीन इधर कर लीजिए और यहाँ छह एक्स है, ये x उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। फिर समझना, आठ यहाँ है प्लस तीन इधर आएगा माइनस तीन हो जाएगा, बराबर छह एक्स यहाँ है, ये एक एक्स उधर माइनस हो जाएगा, तो छह एक्स में एक एक्स घटाएंगे पांच एक्स, आठ में से तीन घटाएंगे पांच, तो एक्स बराबर एक, जो कि हमारे डी ऑप्शन में दिया हुआ है।
तो ये आपका इस सीरीज के भाग तीन में चालीसवां क्वेश्चन था। तो चलिए हम आगे के कुछ और प्रश्नों को देखते हैं इकतालीसवें क्रम से। तो यहाँ पर जो प्रश्न संख्या इकतालीस दिया गया है कि इसमें पूछा गया कि सबसे बड़ी संख्या क्या हो। तो घातांक की सीरीज में इस तरीके से जब बड़ी संख्या या छोटी संख्या पूछा जाए तो आपको बता दें सबसे पहले आपकी पहली कोशिश, पहली प्रेफरेंस ये होनी चाहिए कि घात को बराबर रखा जाए। तो घात तो यहाँ पे अलग अलग है, पचास, चालीस, तीस, बीस, घात को बराबर कैसे करें सवाल ये है। तो पहले इनकी जो घातें हैं, देखिए जो इनकी घातें हैं कौन कौन सी, पचास, चालीस, तीस और बीस, इसका आप म स लीजिए तो इसका म स आएगा, चलिए म स आएगा इसका दस, क्योंकि म स वह अधिकतम संख्या होती है जो दी गई प्रत्येक संख्या को विभक्त कर दे। तो दस पचास को भी कट कर देगी, चालीस को भी, तीस को भी और बीस को। दस से बड़ी कोई संख्या नहीं हो सकती जो इन सबको विभक्त कर दे। तो चलिए म स दस आया, तो अब हमें सबकी घात दस के बराबर करना है। जो प्रत्येक की घातें अलग अलग है वो हमें सबकी घात कितनी करनी है, दस करनी है। अब कैसे करिएगा ये मैं बता रहा हूं, ध्यान देना। जैसे दो पर घात पचास है तो हम इसे ऐसा लिख सकते हैं कितने, दो पर पांच और इस पर दस। देखिए पांच का गुणा दस में करेंगे तो पचास हो जाएगा, क्योंकि घातों पर भी यदि घात लगे हों, घातों पर भी घातों घातों का आपस में गुणा करते हैं तो इसके बराबर हो गया कि नहीं। इसी तरीके से तीन पर चालीस है तो तीन पर चालीस को कुछ इस तरीके से लिख दीजिए। देखिए घात हम सबकी बराबर करना चाह रहे हैं और देखिए बराबर हो भी रहा है, इसकी भी दस जा रहा है, इसकी भी दस जा रहा है। चार पर तीस है तो चार पर तीस को आप लिख सकते हैं चार पर तीन और इस पर दस। और इसी तरीके से पांच पर बीस है तो पहले दो करना फिर दस। देखिए पचास, चार दहा में चालीस, तीन दहा में तीस और दो दहा में बीस हो गया। अब देखिए घात सबकी बराबर दिखने लगा, लेकिन उसके लिए एक स्टेप और बढ़ा लीजिए, स्पष्ट हो जाएगा। दो पर घात पांच मतलब बत्तीस, दो पर घात पांच मतलब दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह और सोलह दूना बत्तीस। तो आप इसे लिख सकते हैं बत्तीस पर घात दस। तीन पर घात चार, तीन गुणा तीन गुणा तीन, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी पर घात दस।
चार का क्यूब कितना हो जाएगा चौसठ। देखिए सबकी घात अब बराबर जाने लगा कि नहीं। अब पांच का स्क्वायर पच्चीस, इस पर दस। अब खुद ही बताइए, मैं बत्तीस का गुणा बत्तीस में दस, ध्यान समझिए मैं साइड में हो जा रहा हूं, यदि बत्तीस का गुणा बत्तीस में दस बार गुणा करे, बत्तीस गुणा बत्तीस गुणा बत्तीस दस बार गुणा करे, वो बड़ा होगा कि इक्यासी गुणा इक्यासी गुणा इक्यासी दस बार गुणा करे, या चौसठ गुणा चौसठ। जिसका आधार बड़ा है वो संख्या बड़ी होगी, क्योंकि घात सबकी बराबर ही है, और जिसका आधार छोटा होगा वो सबसे छोटी संख्या। तो यहाँ पे सबसे लार्जेस्ट नंबर पूछा गया, सबसे बड़ी संख्या पूछा गया, तो सबसे बड़ी डेफिनेट यही होगा इक्यासी पर घात दस। लेकिन ये ऑप्शन में नहीं होगा, ये किसकी वैल्यू है, ये दूसरे एलिमेंट की वैल्यू है, और दूसरा एलिमेंट थ्री पर फोर्टी है। हमारा ऑप्शन होगा बी। तो ये आप समझ लिए होंगे, बेहतर समझे होंगे। बस आपको ऐसे सीरीज में क्या करना होगा, जब घातें डिफर हो, घातांक के इस क्रम में बड़ी छोटी संख्या पूछा जाए तो पहले घात को आप बराबर कर लीजिएगा। चलिए एक अगले प्रश्न पर आ जाएं। अगला प्रश्न यहां पर दिया हुआ है कि दो संख्याओं का योगफल कितना है, उनतीस है। अच्छा, यदि संख्याएं हम मान ले, दो संख्या है ना, ये तो संख्या पता है नहीं, हमने मान लिया संख्या ए और बी है। संख्या कौन कौन सा है, ए और बी है। तो दो संख्याएं हैं, योग उनतीस है। देखिए दो जानकारी आपके प्रश्न दिया है, पहली जानकारी दोनों का योग दिया है, दूसरी जानकारी दोनों के वर्गों का अंतर दिया है। तो दोनों संख्याओं का योगफल पहली जानकारी में देखें तो उनतीस दिया है, और दूसरी जानकारी जो दे रखा है और उनके वर्गों का अंतर एक सौ पैंतालीस है। दोनों संख्याओं के वर्ग का अंतर एक सौ पैंतालीस। तो पहली संख्या ए है और दूसरी संख्या बी है, और दोनों के वर्ग का अंतर एक सौ पैंतालीस, मतलब ए का वर्ग और दूसरी संख्या है बी, बी का वर्ग, और दोनों के वर्ग का अंतर कितना है, एक सौ पैंतालीस। अब देखिए कैलकुलेशन को हमें पूरा करना है, कंप्लीट करना है, तो आप जानते हैं A square minus B square को रिप्रेजेंट किया जा सकता है एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी। लिख सकते हैं कि नहीं? Definite A square minus B square को रिप्रेजेंट कर सकते हैं एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी। तो चलिए हमने इसे रिप्रेजेंट किया एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और दूसरे ब्रैकेट में A square minus B square के स्थान पे इतना लिख दिया। अब बिल्कुल लिख भी सकते हैं। अब a plus B का वैल्यू आपको यहां से प्रश्न में पहले से ही बतला रखा है कि a plus B का मान किसके बराबर है, a plus B का मान उनतीस के बराबर है, और दूसरे विद इन ब्रैकेट है a minus B बराबर कितना, हमने देखिए कुछ किया नहीं, a square minus b square को ओपन किया, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी दूसरे ब्रैकेट में माइनस बी बराबर एक सौ पैंतालीस था ये। ए प्लस बी का वैल्यू यहां से उनतीस सेलेक्ट किया और ए माइनस बी बराबर एक सौ पैंतालीस, तो उनतीस इधर गुणा हो रहा है उधर भाग होगा, तो ए माइनस बी बराबर उनतीस उधर भाग होगा, एक सौ पैंतालीस बटे उनतीस कितना आएगा, और यही आपसे पूछा गया है दोनों उन संख्याओं का अंतर क्या होगा। तो संख्याएं ए और बी है, तो ए और बी का अंतर पूछा है, तो ए और बी का अंतर किसके बराबर है, पांच के। अच्छा मान लिया आपसे उनमें दोनों संख्याएं पूछी जाती तो क्या करते, एक समीकरण पहला और एक समीकरण ये तीसरा देखिए, ए प्लस बी भी पता है और ए माइनस बी भी पता, ध्यान समझना, ए प्लस बी भी पता है और ए माइनस बी भी पता है, तो इक्वेशन फर्स्ट एंड थर्ड को आप ऐड कर लीजिए, जोड़ लीजिए। इक्वेशन फर्स्ट एंड थर्ड को यदि जोड़े तो एक ए और एक ए, खैर हमारा उत्तर यही हो गया है। मैं ये ये बताना चाह रहा हूं कि यदि दोनों संख्याएं बाय the way पूछ ली जाती तो a plus B बराबर उनतीस, ए माइनस बी बराबर पांच, तो दोनों समीकरण को जोड़े तो एक ए और एक ए टू ए हो जाएगा, और प्लस बी में माइनस बी जोड़ेंगे तो विपरीत चिन्ह होने के कारण कट जाएंगे, और उनतीस और पांच जोड़ेंगे चौंतीस, इसलिए ए बराबर सत्रह हो गया, क्योंकि दो इधर गुणा हो रहा है उधर भाग हो जाएगा, तो दोनों का योगफल उनतीस था, तो जब ए सत्रह हो गया तो सत्रह रखेंगे तो उधर माइनस हो जाएगा, तो बी बराबर है ना। तो अब दोनों संख्याओं का अंतर पांच है। खैर ये हल करने की जरूरत नहीं, आपको उत्तर वही मिल गया था। तो बाय the way यदि दोनों संख्या पूछी जाती तो हम इस तरीके से कुछ पूरा कर लेते। तो चलिए एक अगला सवाल देखा जाए। इसमें दिया है कि ऊंटों के एक झुंड का एक बटे चार जंगल में चला गया या जंगल में देखा गया, और झुंड के वर्गमूल का दो गुना पहाड़ों पर चला गया, और अभी भी पंद्रह ऊंट नदी के किनारे हैं, तो ऊंटों की कुल संख्या क्या है? ऊंटों की संख्या हमें मानना पड़ेगा, लेकिन कुछ इस तरीके से मानिए कि प्रश्न में कंट्राडिक्शन मतलब स्क्वायर वगैरह ना करना पड़े। देखिए कैसे, इसमें लिखा है कि झुंड के वर्गमूल का दो गुना पहाड़ों पर चला गया, मतलब झुंड जितना था पूरा ऊंटों का जितना झुंड था उसके वर्गमूल का दो गुना पहाड़ों पर चला गया। तो सवाल यह है कि ऊंटों का ऐसा झुंड मानिए ताकि वर्गमूल आसानी से निकाल सके। तो यक्स यहां नहीं मानिए, हमने मान लिया ऊंटों का झुंड जो है, ऊंटों का झुंड कितना है, हमने मान लिया एक्स स्क्वायर है। ऐसा हमने क्यों माना, यक्स क्यों नहीं माना? एक्स इसलिए नहीं माना क्योंकि इसमें लिखा है ना कि झुंड के वर्गमूल का दो गुना, तो जब झुंड का वर्गमूल निकालेंगे तो यक्स स्क्वायर का वर्गमूल यक्स होगा, तब कैलकुलेशन हमारा सीधा जाएगा। और यक्स मानेंगे तब क्या होगा, झुंड का वर्गमूल करड़ी में यक्स का दो गुना। तो अब ये थोड़ा सा कैलकुलेशन में जो है थोड़ा सा ब्रॉडनेस आ जाएगा। तो यहां से आसान है। देखिए आपको करना क्या है, ऊंटों का झुंड एक्स स्क्वायर है। अब प्रश्न देखिए, ऊंटों का कुल झुंड कितना है, एक्स स्क्वायर, तो ये ऊंटों की कुल संख्या है। अब जिसमें झुंड ऊंटों के एक झुंड का एक बटे चार जंगल में देखा गया, मतलब ये जैसे पहले आप चलिए, ऊंटों के जो झुंड है उसका एक बटे चार जंगल में देखा गया, तो ऊंटों का झुंड एक्स स्क्वायर है तो एक बटे सॉरी एक्स स्क्वायर बटे चार, झुंड का एक बटे चार, तो झुंड तो एक्स स्क्वायर है तो उसका एक बटे चार जंगल में, ये जंगल में है। अब प्लस झुंड के वर्गमूल का दो गुना पहाड़ों पर है, तो झुंड एक्स स्क्वायर है तो उसके वर्गमूल का जब दोगुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर का जब वर्गमूल निकालेंगे तो एक्स का दोगुना कितना हो जाएगा, दो एक्स। ये जंगल सॉरी ये पहाड़ पर है, ये जंगल पर, पर प्लस पहाड़ पर, अब पंद्रह नदी के किनारे है, और इस तरीके से सभी ऊंट ऊंट मिलाकर इस पूरे झुंड के बराबर हो, यही होगा ना। अब इसी का कैलकुलेशन हमें पूरा करना है। कैसे पूरा करिएगा आप, एक्स स्क्वायर सारे को उधर पक्षांतर कर दीजिए, तो एक्स स्क्वायर बटे चार उधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, ध्यान समझिए, तो एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर बटे चार घट जाएगा तो तीन एक्स स्क्वायर बटे चार हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, ध्यान देना। जैसे एक्स स्क्वायर है, ये एक्स स्क्वायर बटे चार उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, चार का गुणा एक्स स्क्वायर में four x square minus x square, तो चार एक्स स्क्वायर में एक एक्स स्क्वायर घटाएंगे तीन एक्स स्क्वायर बटे चार, प्लस दो एक्स उधर जाएगा तो माइनस दो एक्स, प्लस पंद्रह उधर जाएगा माइनस पंद्रह, अब इधर कुछ नहीं बचा, बराबर। लसा लेके हल करिए तो ये क्या हो जाएगा, तीन एक्स स्क्वायर माइनस चार का गुणा दो एक्स में चार दूना आठ एक्स माइनस चार का गुणा पंद्रह में साठ, अब पूरे पर बटे कितना हो जाएगा चार। ध्यान समझने, तीन एक्स स्क्वायर माइनस चार का गुणा दो एक्स में चार दूना आठ एक्स माइनस चार का गुणा पंद्रह में साठ बराबर जीरो। मैं तो ये कहूंगा कि यदि चार इधर भाग हो रहा है उधर गुणा हो जाएगा तो कुल मिला के थोड़ा ध्यान से देखिए बराबर जीरो ही आएगा, क्योंकि बटे चार पूरे को बटे चार बराबर जीरो है तो चार उधर गुणा हो जाएगा। अब ये द्विघात समीकरण बना, हमें इसका फैक्टर करना है, तो साठ का गुणा तीन में एक सौ अस्सी आएगा, एक सौ अस्सी का खंड करिए आठ है तो अठारह दहा में एक सौ अस्सी, ध्यान समझना, तीन एक्स स्क्वायर माइनस अठारह एक्स प्लस दस एक्स करना, ताकि माइनस अठारह एक्स प्लस दस एक्स माइनस आठ एक्स के बराबर हो, गुणा करेंगे तो यही आएगा माइनस साठ बराबर। इन दोनों में तीन एक्स कॉमन है, तीन एक्स कॉमन करेंगे तो एक्स माइनस छह, और इन दोनों में दस कॉमन है तो दस कॉमन करेंगे तो एक्स माइनस छह बराबर जीरो। अब इन दोनों पर्टिकुलर में देखिए एक्स माइनस छह कॉमन है दोनों पदों में, और एक ब्रैकेट में हो जाएगा तीन एक्स प्लस दस बराबर, तो यदि x minus छह को जीरो के बराबर करते हैं तो x बराबर छह होगा, और यदि तीन एक्स प्लस दस को जीरो के बराबर करते हैं तो तीन एक्स बराबर माइनस दस, तो x बराबर माइनस दस बटे तो ये तो संभव है नहीं, निगेटिव ऊंट की संख्या तो ऋणात्मक होगी नहीं, तो यक्स बराबर छह। लेकिन अभी ध्यान देना, हमने ऊंटों की जो झुंड माना था वो यक्स स्क्वायर माना था, तो यक्स का मान छह आया तो ऊंटों का झुंड छह का स्क्वायर है, मतलब कितना, छत्तीस, जो कि हमारे किस ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में। तो प्रश्न थोड़ा सा बड़ा था, एकाध प्रश्न अपेक्षाकृत बड़ा रख ही दिया जाता है। तो इस पैटर्न का ये यही सवाल अलग अलग प्रतियोगी परीक्षाओं में काफी बार रिपीट हुए हैं, इसलिए इस प्रश्नों को हमने सेलेक्ट किया ताकि इस तरीके का यदि प्रश्न बने तो आप बेहतर हल कर सकें। तो एक बार इस क्रम को फिर से प्ले करके देख लीजिएगा, वो बेहतर समझ में आएगा। चलिए एक अगले पैटर्न की शुरुआत करते हैं, अगले प्रश्न की शुरुआत करें। इसमें करड़ियों का एक समूह दिया गया है जिसमें चार अलग अलग करड़ियां हैं। पूछा गया है कि इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। तो करड़ियों की तुलना से संबंधित प्रश्न ही आपके प्लेलिस्ट में करड़ी का पार्ट पूरा पड़ा भी है, आप उससे चाहे तो समय हो तो देख लीजिएगा। करड़ियों का कंपेयर कैसे करते हैं, कैसे बताते हैं कि कौन सी कड़ी बड़ी है कौन सी कड़ी छोटी। तो मैंने आपको बताया था सबसे पहला प्रेफरेंस ये होना चाहिए कि करड़ियों को हटाते जाएं। और कड़ियों को हटाने का प्रोसेस कुछ इस तरीके से होगा कि यदि करड़ी को रिमूव करिएगा तो उस पर घात इस तरीके से कन्वर्ट होगा। थोड़ा ध्यान देना, थर्ड रूट फोर है तो यदि करड़ी हटाए तो ये थर्ड रूट है तो इस पर घात एक बटे तीन हो जाएगा। अब यहां पे देखिए फोर्थ रूट फाइव है, करड़ी हटाएंगे तो पांच पर घात एक बटे चार हो जाएगा। और करड़ी में दो है, यहाँ पे दो घात साइलेंट होता है जिसे हम पढ़ते हैं स्क्वायर रूट टू। तो यहां से जब इस करड़ी को हटाएंगे तो दो पर घात एक बटे दो हो जाएगा, और इसी तरीके से जब ये करड़ी हटाएंगे तो तीन पर घात एक बटे छह हो जाएगा। अभी हम ये देख पा रहे हैं कि सभी की घातें जो है भिन्नात्मक है, सभी की घातें क्या है, भिन्नात्मक है। तो ये तो पहले प्रेफरेंस में हमने करड़ियों को रिमूव किया। दूसरी प्रायिकता ये होनी चाहिए हमारी कि जो घातें भिन्नों में है वो सरल घात में बदल जाए। फिर से सुनिएगा, दूसरी प्रेफरेंस ये होनी चाहिए कि जो घात हमारा भिन्नों में है, बटे में है, वो सरल घात में हो जाए। और भिन्नात्मक घात को सरल घात में बदलने के लिए जो घात घातों के हर हैं, घातों के हर यहाँ पे कौन कौन से हैं, घातों के यदि हर देखें तो इसका हर तीन है, आगे हर चार है, फिर दो है और छह है। इसका लसा लीजिए, तो जब इसका लसा लेंगे तो बारह आएगा।
तीन चार दो और छह का लसा कितना आएगा, बारह। जब लसा निकाल लीजिएगा घातों के हर का, तो जितना लसा आए वो सभी की घातों में मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, गुणा कर दीजिएगा। तो लसा बारह आया तो बारह से इसमें भी गुणा करेंगे, बारह से इसमें भी गुणा करेंगे, बारह से इसमें भी और बारह से इसमें भी। अब क्या हो जाएगा, तीन से चार बार में कट जाएगा तो चार पर घात चार आ गया। ये पांच बार, ये चार तिया बारह, चार से तीन बार में कट जाएगा तो पांच पर तीन हो। देखिए सरल घात में बदलता गया। और दो पर घात ये दो से छह बार में कट जाएगा और छह गुना बारह ये तीन से दो बार में। अब चार पर घात चार का मतलब कितना हुआ, दो सौ छप्पन, चार चौके सोलह, सोलह चौका चौसठ, चौसठ चौके दो सौ छप्पन। और पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस, दो पर घात छह चौसठ और तीन का स्क्वायर नौ, तो सबसे बड़ा दो सौ छप्पन है जो कि इस पहले की वैल्यू है, पहले की मतलब इसकी, ये सबसे बड़ी है, ऑप्शन पहला ही होगा। तो चलिए इस सीरीज में कुछ अन्य प्रश्नों को यहाँ पर शामिल शामिल करें। यहाँ पे आपके प्रश्न संख्या चौवालीस तक के पार्ट हुए हैं। पैंतालीसवें प्रश्न से चलिए पैटर्न को आगे बढ़ाएं।